तो गाइज मैं हूं आयुष और आप देख रहे हैं Wrestle India. स्वागत है आपका आज के इस video में, जहां पे एक बार फिर से बहुत सारी इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने के लिए। और मैंने 2 दिन पहले कम्युनिटी टैब पे एक पोस्ट डाली थी, पता नहीं भाई लोग क्या क्या बोल रहे हैं, लेकिन इतना मैं जरूर बता दूं कि भाई कोई डेव मेल्जर की रिपोर्ट होगी तो I don't know, लेकिन किसी की यहाँ पे कोई शादी वादी नहीं हो रही है। तो इतने सारे कॉमेंट्स, मतलब मुझे ऐसा लग रहा था कि भाई क्या ऐसा आपको लग रहा है कि भाई मैं इतनी जल्दी शादी करूंगा, there is a no chance in hell. लेकिन आपको जो भी है वो पता लग जाएगा आने वाले कुछ दिनों के अंदर, और मैं उसके लिए बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड हूं आप लोगों के साथ वो बात शेयर करने के लिए। तो भाई थोड़ा सा ही टाइम बचा है, अब इंतजार तो करना पड़ेगा। लेकिन अपडेट्स के बारे में हम बात करते हैं तो काफी सारी इंपॉर्टेंट चीजें हैं गाइस। और स्टार्ट करते हैं पहले मंडे नाइट रॉ की रेटिंग से, जो कि काफी कंपटीशन के अगेंस्ट इस बार जा रही थी। इसी वजह से WWE Roman Reigns को भी लेके आई थी, मतलब उनके पास NFL की दो बड़े मैचेस को कंपीट करना था और इसकी वजह से रोमन वहां पे आए थे। तो जो ओवरऑल व्यूअरशिप रही वो थी 1.793 मिलियन व्यूअर्स, लास्ट वीक के कंपैरिजन में 7.37% ज्यादा थी। तो I think ये ओवरऑल रेटिंग, जबकि ऐसा नहीं है कि बहुत ही ज्यादा आ गई है, लेकिन अगर इतने बड़े कंपटीशन के साथ भी रेटिंग बढ़ी है तो वो अपने आप में एक बड़ी बात है, क्योंकि अगर रोमन रेंस नहीं आते और WWE show को इतने अच्छे से बुक नहीं करती है तो शायद इसकी रेटिंग भाई 20-25% गिर भी सकती थी, इतना तगड़ा कंपटीशन था। तो जिस काम के लिए WWE ने रॉ को बुक करा था वो उनका सक्सेसफुली हो गया और वो नेटवर्क को दिखा सकते हैं कि भाई हमारी रेटिंग बढ़ गई है। अगली स्टोरी की हम बात करते हैं तो माना जा रहा है कि कल मंडे नाइट रॉ से पहले डार्क मैच में मेन इवेंट की टेपिंग्स में कीथ ली गाइस लड़ने आए किसी टैलेंट से, उन्होंने स्क्वॉश मैच था जीत लिया, लेकिन उनका नाम फिर से चेंज हो चुका है और WWE उनको बुला रही है कीथ बियर कैट ली। अब बियर कैट का क्या मतलब है, माना जा रहा है कि पुराने टाइम में कोई अफ्रीकन अमेरिकन रेसलर था और वो काफी पॉपुलर था, बियर कैट नाम से जाना जाता था, तो उसका निकनेम जो है यहाँ पे कीथ ली के नाम में यूज करा जा रहा है। I don't know कि बियर कैट क्या, ऑब्वियसली विंस मैकमैन देख रहे हैं कीथ ली को और कह रहे हैं इस बंदे का नाम हम बियर कैट रख सकते हैं, क्या उनकी लुक की वजह से वैसा करा जा रहा है, I have no idea. लेकिन इस पे आपके क्या थॉट्स हैं मुझे कमेंट्स में बताएं। अगली स्टोरी की हम बात करते हैं तो ट्रिपल एच के बारे में हमें कुछ टाइम पहले एक सैड न्यूज जानने को मिली थी कि उनको हार्ट सर्जरी करानी पड़ गई थी और out of nowhere guys ये न्यूज आई थी। लेकिन अब उन्होंने फाइनली एक मैसेज रिवील करा है और ट्विटर के थ्रू गाइस उन्होंने लिख के बताया कि वो thank you बोलते हैं सारे फैंस को और जिन भी बंदों ने उनकी तरफ पॉजिटिव मैसेजेस भेजे थे और वो जल्द ही हमको एक बार फिर से मिलेंगे। तो भाई ट्रिपल एच की रिकवरी ऐसा लगता है सही से चल रही है और आप उनकी जो ट्वीट है वो पढ़ सकते हैं। ऐसा लग रहा है कि वो एक्नॉलेज कर रहे हैं जितनी भी वेल विशेस उनको मिली थी फैंस की तरफ से और बाकी जो भी लोग उनको जानते हैं। नेक्स्ट स्टोरी की हम बात करते हैं भाई तो डैनियल ब्रायन का कल प्रॉबेबली सबसे बड़ा मैच या फिर हम कह सकते हैं AEW dynamite की हिस्ट्री का सबसे बड़ा मैच कल हमें देखने को मिलेगा, जब डैनियल ब्रायन लड़ने वाले हैं केनी ओमेगा से। एक नॉन टाइटल मैच में होगा, लेकिन तब भी ये एक ड्रीम मैच है जो बहुत से रेसलिंग फैंस बहुत समय से देखना चाह रहे थे।
लेकिन इस मैच में जाने से पहले डैनियल ब्रायन ने एक खुद का लेटर लिखा है गाइस, और किसी को नहीं बल्कि WWE को, जहां पे उन्होंने thank you बोला WWE को, विंस मैकमैहन को, फैंस को, और उन्होंने बिल्कुल भी इस बात को नहीं भूला है कि जिस पॉइंट पे उनका आज करियर पहुंचा है वो WWE universe की वजह से है, जिस तरीके से उन्होंने उनको बैक करा था और मंडे नाइट रॉ को जब हाईजैक करा था, वो पॉइंट अगर नहीं आता तो शायद आज ये ड्रीम मैच भी पॉसिबल नहीं हो पाता। तो जो भी आप अभी स्क्रीनशॉट्स देख रहे थे आप इनको पॉज करके पढ़ सकते हैं। काफी लंबा अच्छा सा लेटर डैनियल ब्रायन ने लिखा हुआ है और ये काफी अच्छा टच था गाइस डैनियल ब्रायन की तरफ से कि भले ही अब वो AEW में चले गए हैं, इस टाइम पे उनके करियर के लिए बेस्ट पोजीशन है, लेकिन तब भी वो WWE के लिए पूरे थैंकफुल हैं, ग्रेटफुल हैं और उन्होंने कहीं ना कहीं ये भी मेंशन करा था मैं उम्मीद करता हूं कि एक दिन मैं वापस आऊंगा। तो वो डोर भी गाइस बंद नहीं हुआ है और अपना जो रिलेशनशिप है WWE के साथ डैनियल ब्रायन काफी अच्छे से अभी भी मेंटेन कर रहे हैं। और इस लेटर के बाद गाइस डैनियल ब्रायन की ट्वीट पे बेली ने आके रिप्लाई करा और लिखा कि भाई thank you so much और हम भी तुम्हें मिस करेंगे। तो डेफिनेटली सारा लॉकर रूम डैनियल ब्रायन को पसंद करता था, रेसलिंग फैंस पूरे पसंद करते थे और उनका कल का मैच काफी गाइस अब बड़ा होने वाला है। नेक्स्ट स्टोरी की हम बात करते हैं तो आज की NXT मैंने देखने की कोशिश करी और भाई मुझे मतलब कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि शो में चल क्या रहा है। अगर सच बताऊं तो मैंने सोचा था पूरे शो का रिव्यू करूंगा, लेकिन उतनी हिम्मत मेरे अंदर थी नहीं क्योंकि कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। आधे से ज्यादा न्यू फेसेस थे और मुझे लगता है कि जब तक बहुत कुछ इंटरेस्टिंग होता नहीं है उस शो को रिव्यू करने का कुछ खास फायदा है भी नहीं, क्योंकि मेरे लिए कुछ बोलने के लिए भी तो होना चाहिए। तो टोमासो चांपा मेन इवेंट में फीचर हुए, उनका ओपनिंग प्रोमो काफी ज्यादा अच्छा था। इसके अलावा एक टाइटल चेंज हमें देखने को मिला गाइस, जहां पे रॉड्रिक स्ट्रॉन्ग ने कुशीडा को हरा दिया है और वो बन गए हैं अब न्यू क्रूजर वेट चैंपियन। तो इंटरेस्टिंग है देखना कि किस तरीके से आगे बढ़ेगा शो। जैसा कि मैं कह रहा हूं बहुत सारे नए फेसेस हैं और नए बंदों को पुश मिलेगा वीकली बेसिस पे। तो जब स्टोरी लाइंस में थोड़ी सेंस बनेगी, आगे के मैचेस बुक करे जाएंगे, तो डेफिनेटली इस शो को भी हम रेगुलर रिव्यू करना स्टार्ट करेंगे। इसके बाद हम बात करते हैं तो कल होने वाली डायनामाइट, जैसे कि मैं कह रहा हूं गाइस बहुत ज्यादा बड़ी है। इतना ही नहीं, ऐसा लगता है कि AEW अपना खुद का अटेंडेंस रिकॉर्ड एक काफी लंबे मार्जिन से ब्रेक करने वाली है, क्योंकि आर्थर ऐश स्टेडियम न्यूयॉर्क के अंदर कल होने वाली डायनामाइट माना जा रहा है 20,000 से भी ज्यादा लोग जो हैं उस शो को देखने आने वाले हैं। तो एक बहुत ज्यादा बड़ा शो होगा, एक ड्रीम मैच है। लेकिन उसके अलावा भी गाइस कार्ड जो है वो पूरे तरीके से बढ़िया तरीके से लेआउट करा गया है। डेफिनेटली शो को मैं लाइव देखने की कोशिश करूंगा, रिव्यू करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि it is very very big. और अगर आपको नहीं पता, इस हफ्ते की जो रैम्पेज भी होने वाली है वो 2 घंटे की हमें सैटरडे को देखने को मिलेगी और उसमें CM पंक का भी मैच है will Hobbs के साथ। तो इंटरेस्टिंग है और कल का शो गाइस काफी मस्त हो सकता है। अगली स्टोरी की हम बात करते हैं तो WWE के आइकॉन या फिर हम कह सकते हैं एक बहुत बड़े रेसलर ओवन हार्ट गाइस, जिनकी डेथ हो गई थी, काफी ट्रेजिक इंसिडेंट था और WWE उस चीज को जो है वो ज्यादा अच्छे से याद नहीं रखती है। बहुत समय से लोग कह रहे थे कि हाँ भाई WWE को ओवन हार्ट को हॉल ऑफ फेम में डालना चाहिए। उनकी वाइफ ने WWE के अगेंस्ट केस भी करा, जो 2013 में सेटल हो गया था कि भाई किस तरीके से ये कंपनी जो है मेरे हस्बैंड का अभी भी यूज कर रही है, जबकि उन्होंने उसको बिल्कुल अच्छे से ट्रीट नहीं करा है। तो गाइस एक या दो दिन पहले एक खबर आई थी कि AEW Owen Hart की लेजेंडरी जो लेगेसी है उसको वो ऑनर करने वाले हैं और यहाँ पे उन्होंने उनकी वाइफ के साथ एक डील साइन करी है जिससे AEW अब ओवन हार्ट की मर्चेंडाइज बना पाएगी, टॉयज बना पाएगी, उनको अपनी वीडियो गेम में भी इंक्लूड कर पाएगी। लेकिन इसके अलावा वो हर साल एक ओवन हार्ट कप रखने वाले हैं जो कि उनकी ऑनर में करा जाएगा। जैसे WWE Andre the giant की ट्रॉफी बनाती है, काइंड ऑफ वैसे उनका ओवन हार्ट का कप होने वाला है। तो इस बारे में मैं बोलूंगा कि बहुत सारे मैं ओपिनियंस पढ़ रहा था ट्विटर पे और कुछ लोग कह रहे हैं कि भाई AEW ने सिर्फ अटेंशन के लिए करा है, और वो कहीं ना कहीं बात सच भी है क्योंकि एक कंपनी ऐसा मूव तभी करेगी ताकि वो नजरों में आ सके। लेकिन एट the end एक लेजेंड को उसका डिजर्विंग ऑनर मिल रहा है और भले कोई भी उसकी लेगेसी को जो है एटलीस्ट रिमेंबर तो कर रहा है, उतनी बातें हमारे लिए काफी है। तो Owen Hart will be remembered, अगर WWE नहीं करती है तो ऑब्वियसली गाइस अब AEW उस चीज को कर रही है। और फाइनल स्टोरी की आज की हम बात करते हैं तो alexa bliss और शार्लेट की जो सेगमेंट हुई थी मंडे नाइट रॉ की, उसकी मैंने भी तारीफ करी थी। ब्रायन एल्वरेज आके रिपोर्ट कर रहे थे कि 700 से भी ज्यादा लोग थे जो उस सेगमेंट में अरीना छोड़कर चले गए थे और alexa bliss ने इसके ऊपर ट्वीट करा और डेव मेल्जर को सीधा सीधा उन्होंने बोल दिया कि भाई तुम्हें कुछ नहीं पता, क्लिक बेट करना है कुछ और करो, अपने क्लिक्स के लिए तुम्हें कुछ और करना चाहिए, क्योंकि मैं भी उसी रिंग में थी और मैंने सुना कि पूरी अरीना हमारे लिए चीयर कर रही थी और चैंट्स कर रही थी, तो तुम्हें कैसे पता कि भाई 700 लोग जो है वो उठ के बाहर चले गए। अब I don't know कि ये रिपोर्ट सच है या फिर झूठ है, लेकिन गाइज मुझे काफी फनी लगा तो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। तो गाइज ये थी सारी अपडेट्स आज की इस video में, अगर पसंद आई है लाइक करें और जैसा कि मैं कह रहा हूं stay tuned, something is about to come for you guys, तो उसके लिए आप डेफिनेटली वेट करें। तब तक के लिए thank you so much for watching. मैं हूं आयुष और आप देख रहे हैं wrestle india.